नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है आप सबके इस बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ Acharya Santoshi. आज आते हैं सुबह सुबह आपको जगाने के लिए, सही राह पे लगाने के लिए, जीवन दर्शन सिखाने के लिए। ये समस्त चीजें आप लोग को एक ही मंच पे मिल जाती हैं, यहाँ इस दिव्य मंच पर जिसका नाम ज्योतिष दिशा है। यकीनन ज्योतिष का कार्य आपको सही दिशा का निर्देशन करना होता है, ना कि दिशा को बदल देना होता है। मसलन अगर आपके भाग्य में मेडिकल क्षेत्र में जाने का योग है तो ज्योतिष शास्त्र बता देगा। ऐसा नहीं है कि आप इंजीनियर बनना चाहें, योग मेडिकल का है तो हम इंजीनियरिंग को बदल करके मेडिकल में कन्वर्ट कर देंगे। समझिएगा, जानिएगा, सीखिएगा, गुनिएगा, चलिएगा तो पहुंचिएगा जरूर। शुरुआत करते हैं आज के खास पंचांग से, लेकिन पहले हम बता देते हैं कि कोई एक खास मेल सेलेक्ट हो चुका है। अब कौन है वो भाग्यशाली दर्शक या दर्शिका जिसका मेल आज हम लेने जा रहे हैं, थोड़ा इंतजार। इसके अलावा जिसका जन्म 31 अगस्त को है, 31 अगस्त को है, ऐसे लोगों के लिए जन्मदिन की शुभकामनाओं के साथ ऐसा क्या उपाय करें जिससे उनका पूरा वर्ष बेहतरीन बीते, ये भी हम बताएंगे, पूरे वर्ष का हाल भी बताएंगे। तो आइए पहले पंचांग की बात कर लेते हैं। भाद्रपद माह शुक्ल पक्ष दसवीं तिथि, ज्येष्ठा गौरी विसर्जन भी इसे कहते हैं। चंद्रमा धनु राशि में प्रवेश कर चुके हैं और नक्षत्र आज पूरे दिन रात तक मूल रहेगा, गंडमूलों में होता, अर्थात आज अगर किसी के घर बच्चे का जन्म होता है तो वह मूल शांति जरूर करवा ले। मूल पर भी हम जल्दी ही एक नया वीडियो डालने वाले हैं, अपलोड करेंगे, इंतज़ार करिएगा। दिनांक 31 अगस्त 2017, दिन गुरुवार। ग्रहों की बात कर लेते हैं कि किस किस राशि में कौन से ग्रह उपस्थित हैं। सूर्य बुध मंगल अभी सिंहस्थ ही हैं, बृहस्पति कन्या में, शनि वृश्चिक में और चंद्रमा वृश्चिक छोड़ के धनु में प्रवेश कर चुके हैं। कुंभ राशि में या मकर राशि में केतु और कर्क राशि में शुक्र राहु। चलिए आरंभ करते हैं पूरे दिन के हाल के चाल के साथ। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए आज गुप्त शत्रुओं पर हावी होने का दिन है। आज बृहस्पति आपको बहुत बड़ी सौगात देने वाले हैं। आज आप शत्रुओं पर हावी रहेंगे, अर्थात आज का दिन आपके पक्ष में जाएगा पूरी तरह से। कहीं पैसा आपका फंसा हुआ था तो मेष वालों को आज अपना धन वापस लेने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करना है, पैसा वापस मिल जाएगा। शुभ रंग लाल रहेगा, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन, फिफ्टी एट। वृषभ राशि।
मां के स्वास्थ्य पर आज कुछ धन खर्च हो सकता है। मकान संबंधी समस्याओं का आज निराकरण कर सकते हैं आप। बहुप्रतीक्षित और विलंबित कार्य आज पूर्ण करने के लिए थोड़ा सा शीघ्रता करिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज स्लेटी है, भाग्य प्रतिशत पैंसठ। मिथुन राशि, जल्दीबाजी घातक रहेगी आज। लंबी यात्रा अवॉइड करिएगा। पुराने मित्रों से मुलाकात की संभावनाएं हैं। बाहर आज घर सो घर से सोच समझ कर निकलिएगा, तैयारी के साथ। हो सकता है कुछ मुश्किलें पेश आ जाएं। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत छाछठ। कर्क राशि, महिला मित्र के साथ कुछ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। प्रेम प्रसंगों में भी आज दिक्कतें आ सकती हैं। अनावश्यक शक आपको परेशान कर सकता है। गौ माता की सेवा कर लीजिएगा, आज का दिन आपका बेहतर हो जाएगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत साठ। सिंह राशि, सूर्य मंगल बुध आज बहुत मजबूती के साथ आपको लेके जा रहे हैं। नई नौकरी की संभावनाएं प्रबल हैं। प्रमोशन भी आज आपका हो सकता है। जमीन में निवेश के लिए दिन ठीक नहीं है। शुभ रंग आपके लिए पीला है, भाग्य प्रतिशत बहत्तर। कन्या राशि, कन्या वाले आज बृहस्पति की कृपा के साथ दिन की शुरुआत कर रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति आपको आज बहुत कुछ सौगात देने वाले हैं। धन, मान, प्रतिष्ठा, संपदा सब कुछ मिलेगा। प्यार के मामले में थोड़ा सा आज अनलकी फील करेंगे। प्रपोजल आज ना दीजिएगा, आज प्रपोज ना करिएगा किसी को। कन्या राशि वालों के लिए शुभ रंग धानी रहेगा, भाग्य प्रतिशत साठ। तुला राशि, मेहनत करने का मन नहीं करेगा, पूरा दिन अलसाए अलसाए से फिरेंगे। हो सकता है कि कुछ काम आपका अधूरा रह जाए इसके कारण। साझा आज ना करिएगा, साझेदारी में भी बहुत सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। शुभ रंग तुला वालों के लिए आज सफेद रहेगा और भाग्य साथ देगा आज साठ प्रतिशत। वृश्चिक राशि, शनिदेव की विशेष कृपा आपको मिलने वाली है। धन वैभव संपदा की प्राप्ति होगी। पिता के साथ संबंध सुधरेंगे, पत्नी के साथ संबंध बिखरेंगे। शनिदेव यहाँ पर मामला गड़बड़ कर रहे हैं। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी है और भाग्य प्रतिशत अठहत्तर। धनुराशि, खर्च की अधिकता रहेगी। कुछ विशेष चीजों में खर्च कर सकते हैं आप। नए निवेश के लिए भी विचार कर सकते हैं। कुटुंब में किसी नए सदस्य का आज आगमन हो रहा है। बहुप्रतीक्षित कार्य आपका बन जाएगा। आज का दिन आप अपने पक्ष में करने के लिए सोच विचार कर काम करिएगा और सक्सेस की जो बताएंगे उसे आप जरूर कर लीजिएगा। धनुराशि के लिए शुभ रंग बैगनी और भाग्य प्रतिशत छाछठ। मकर राशि, अज्ञात आशंकाओं से पूरा दिन घिरा रहेगा। यह करें या यह करें, निर्णय लेने में आप आज सक्षम नहीं है। किसी बड़े से सलाह मशवरा करके कदम बढ़ाइएगा, दिन आपके पक्ष में चला जाएगा। दोस्ती में धोखा मिल सकता है, सावधान रहिएगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत छिहत्तर। मकर के बाद कुंभ राशि, मित्रों की मदद से बहुत दिनों से पेंडिंग पड़ा काम बन जाएगा। विवाह के निमित्त अगर कदम बढ़ाना चाह रहे थे, अर्थात शादी के लिए कहीं चर्चा करना चाह रहे हैं, तो दिन आपका आज ठीक है, चर्चा कर सकते हैं।
कुछ अनावश्यक चिंता परेशान कर रही है तो किसी अपने को बता दीजिए, साझा करिएगा, दिन अच्छा जाएगा। कुंभ राशि वालों के लिए शुभ रंग आज आसमानी है और भाग्य प्रतिशत पैंसठ। मीन राशि, अचानक से किसी ऐसे निर्णय के कारण शर्मिंदा होना पड़ सकता है जिसके लिए आप सोचे भी नहीं थे, तो कोई भी डिसीजन लेने से पहले दस लोगों से राय मशवरा कर लीजिएगा। नए वाहन और मकान आदि में निवेश के लिए दिन ठीक नहीं है, थोड़ा सा रुक जाइए, एक बार जन्मांक दिखा लीजिएगा। हो सकता है कि, कि आप इमोशनली आज किसी से यूज़ हो जाएं, तो इस पर भी आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। शुभ रंग आपके लिए आज हरा रहेगा और भाग्य साथ देगा साठ प्रतिशत। शुभ जन्मदिन, ऐसे लोग जिनका आज खास जन्मदिन है, पूरा वर्ष इनका कैसा बीतेगा। गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रयास किए थे तो उसमें सफल होने की संभावनाएं बहुत प्रबल हैं। अगर पति पत्नी के मध्य कुछ दिक्कतें चल रही थीं और शादी को अभी मात्र दो वर्ष ही हुए हैं, तो हो सकता है कि आप सेपरेट हो जाएं। वाहन दुर्घटना से संभावित पूरा वर्ष आपका रहेगा। ऐसे लोग जो शुगर और ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, ऐसे लोगों को हार्ट अटैक की संभावना भी बन सकती है अगर आपका जन्म इकतीस अगस्त को हुआ है। अब पूरे वर्ष के लिए हम सावधान कर रहे हैं, हम महीने के हिसाब से नहीं चल रहे हैं। ज़्यादा चिंता होगी तो जन्मांग दिखा लीजिएगा, मैं आपके साथ हूँ। उपाय क्या करें अगर आपको लगता है कि आप कुछ इस प्रकार की दिक्कतों में फंस गए हैं या फंसने वाले हैं, तो गुरुवार के दिन, हर गुरुवार के दिन, आज भी गुरुवार है और हर गुरुवार किसी ज़रूरतमंद को चने की दाल का दान करिएगा। ये आपके लिए बिल्कुल ठीक रहेगा और आपको पूरे वर्ष ज़्यादा आप चिंता करने की आवश्यकता नहीं। जाना आपने पूरे बारह राशियों का सबसे सटीक भविष्यवाणी, दिन कैसा बीतेगा और शुभ जन्मदिन जिसका आज अर्थात इकतीस अगस्त को था। आइए अब जानते हैं आपका खास भाग्याक्षर। मेष के लिए का अक्षर, वृषभ के लिए ता, मिथुन राशि के लिए झा अक्षर, कर्क के लिए डा, सिंह राशि के लिए रा अक्षर, कन्या के लिए घा, तुला राशि के लिए ढा अक्षर और वृश्चिक के लिए घा, धनु राशि के लिए खा अक्षर, मकर के लिए का, कुंभ राशि के लिए वा अक्षर और मीन के लिए संतोष वाला सा। ये आपका खास अक्षर है। इसको आप एक सादे चौकोर कागज पर लाल रंग के स्याही वाली कलम से लिखिए और अपनी पॉकेट में रखिए। बड़ों के चरणों को ध्यान में करिए और कदम को आगे बढ़ाइए। पूरा दिन आपका ऐतिहासिक होगा, शुभ होगा, महाशुभ होगा। मस्त रहिए, एंजॉय करिए। सक्सेस की, सफलता की चाबी, कुंजी जो बंद दरवाजों को खोल देती है। क्या है आज की? इससे पहले कि घर से प्रस्थान करें, आप अगर हमारे इस चैनल से जुड़े हुए हैं तो कुछ तो मिलता ही रहे और मिलता ही रहेगा। अपनी बाईं नासिका, लेफ्ट नोज, लेफ्ट साइड वाली, ये बाएं हाथ की, उल्टे हाथ की नासिका को बंद करिए और दाहिनी नासिका से पांच बार लंबी सांस खींचिए। ऐसे। It should repeat five times. और इस प्रकार से जब सांस छोड़िएगा तो नारायण शब्द बोलिएगा, नारायण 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 नारायण, पांच बार, और फिर घर से सीधे निकल जाइए। मस्त दिन बीतेगा, महाशुभ दिन बीतेगा। सक्सेस की हो गया, भविष्यवाणियां हो गई राशियों की, अर्थात पूरा राशिफल हो गया, शुभ जन्मदिन हो गया। अब बताते हैं ऐसा मेल जो आज सेलेक्ट हो गया है भाग्यशाली दर्शक या दर्शिका। आइए जानते हैं। तो लकी विजेता है आज के संचिता मजूमदार। बहुत शुभकामनाएं, बधाइयां, बिग हैंड फॉर you, तालियां। संचिता जी, आपका मेल सेलेक्ट हो गया है। दोपहर ग्यारह बीस पर कल आपने मेल किया था और आपके मेल का मजमून कुछ इस प्रकार का है। प्रणाम पंडित जी, मेरा नाम संचिता मजूमदार है। मेरी जन्मतिथि इक्कीस नवंबर 89, बर्थ प्लेस है गुना, मध्य प्रदेश। जन्म का समय है दोपहर तीन बजकर इक्कीस मिनट। सवाल तो बहुत किया है, भाग्योदय कब होगा, कब तक समस्या खत्म होगी, किस क्षेत्र में आगे बढ़ने की कोशिश करनी चाहिए, शादीशुदा लाइफ कैसी होगी, शादी कब तक होगी बताइए, लाइफ सेटल्ड होने में कितना टाइम लगेगा, I S P C S बनना है, इसकी कितनी संभावनाएं हैं बताइए, और अंत में अपनी तरफ से प्रेडिक्शन तथा उपाय बताइए ताकि उनको फॉलो करके अपने जीवन को एक नई दिशा दे सकूं। धन्यवाद। ये पूरे मेल का मजमून है संचिता जी का। संचिता जी, यहाँ पर हम मैक्सिमम तीस से चालीस सेकंड देते हैं, इससे अधिक नहीं देते हैं। तो इतने प्रश्नों के लिए फिर हम आपको स्वागत करेंगे। आप हमसे इंदौर में, भोपाल में, उज्जैन में, जयपुर में कहीं पर भी मिल लीजिएगा। फिलहाल हम आपका जो प्रश्न ले रहे हैं I S P C S का, वो हम बता देते हैं। कुंडली आपकी तैयार हो गई, कुंडली के अनुसार आपका मीन लग्न है और चंद्रमा आपकी कुंडली में सिंहस्थ है। सरकारी नौकरी के निमित्त आपने I S P C S के निमित्त प्रश्न किया है, जिसकी संभावनाएं जन्मांक के हिसाब से बहुत कम है। नवमांश कुंडली में भी बहुत प्रबल योग नहीं है। यद्यपि वर्गोत्तम है आपका, अर्थात नवमांश भी मीन का है और लग्न भी मीन का है। प्रयास करिएगा अंतिम सांस तक, उम्मीद बहुत कम हम लग, हमें लग रहा है। दोपहर तीन इक्कीस के हिसाब से आपका सत्ताईस डिग्री का लग्न है और वर्तमान में आपकी मंगल की महादशा चल रही है। तो अंतिम सांस तक प्रयास करिएगा। सरकारी नौकरी की संभावनाओं को हम इनकार कर रहे हैं फिलहाल, लेकिन करेंगी आप नौकरी ही। तो उम्र के हिसाब से आप तैयारी सोच समझ कर करिए और अपने आप को कहीं पर लगाकर इंगेज करके चार पैसा अब आना चाहिए अगर आप वर्किंग होना चाहती हैं। और उसके बाद उपाय कर लीजिएगा। और उपाय में आपके लिए है मंगलवार का व्रत। कुछ पंडित जी लोग मना करते हैं कि महिलाएं, स्त्रियां मंगलवार का व्रत नहीं कर सकती क्योंकि बजरंग बली ब्रह्मचारी थे। ऐसा कुछ भी नहीं है। ब्रह्मचारी थे तो क्या है, वो सिर्फ पुरुषों के लिए ही मदद करेंगे। यहाँ मंगल ग्रह से संबंध है, आंख बंद करके मंगलवार का व्रत कर सकती हैं आप, कोई समस्या नहीं है, किसी प्रकार की चिंता नहीं है। सात्विक रहिएगा। मीन लग्न आपका बहुत मजबूत लग्न है, लेकिन सत्ताईस डिग्री का होने के कारण प्रत्येक गुरुवार को कुछ न कुछ दान जरूर करती रहिएगा। शुभकामनाएं हम देते हैं। आप भी मेल कर सकते हैं। मेल आईडी हमारी है astro dot appointment at Gmail dot com पर। धैर्य रखिएगा क्योंकि अब दिन प्रतिदिन मेल्स की संख्या बढ़ती जा रही है, बारह तेरह हज़ार पर पहुंच चुकी है पर डे की मेल। हर किसी, अब मैं कोशिश करूंगा कि एक नया सेगमेंट शुरू करूं जिसमें मैं पाँच से सात मेल प्रतिदिन लेना शुरू करूं। ऐसी व्यवस्था हम देने जा रहे हैं। अपना प्यार यूं ही बनाए रखिएगा। इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से सब्सक्राइब करवाइएगा। इस चैनल पर ट्रैफिक ज़्यादा से ज़्यादा मंगवाइएगा। आप लोग का स्नेह बढ़ता जाएगा तो हमारे कई प्रकार के शोध और हमारे उत्साह में भी वृद्धि होगी और हम ज़्यादा से ज़्यादा कुछ नया-नया इनोवेटिव देने का प्रयास करेंगे। इंतज़ार करिएगा रात का, जब हम आपके साथ लाइव जुड़ेंगे दस बजकर तीस मिनट पर एक यूनिक विषय के साथ लगभग बीस मिनट के कार्यक्रम में। फिलहाल के लिए हमें अनुमति दीजिएगा। बहुत शुभकामनाएं, बहुत शुक्रिया आपने हमारे चैनल को, हमारे इस शो को देखा, हमारे राशिफल को सराहा। आप सबका जीवन सुखी रहे, प्रसन्न रहें, हंसते रहें, गुनगुनाते रहें, स्वच्छता अपनाएं, भारतवर्ष को समृद्ध बनाएं। नमस्कार, श्री राधे।
Acharya Santoshi ji के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है। एक और दो सितंबर पुणे, तीन और चार और पाँच सितंबर मुंबई, नौ और दस सितंबर कोलकाता, बाईस सितंबर जयपुर, तेईस और चौबीस सितंबर इंदौर, एक और दो अक्टूबर नागपुर, दस और ग्यारह अक्टूबर अहमदाबाद, छब्बीस और सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर पटना, उनतीस और तीस अक्टूबर लखनऊ।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.